Hello everyone, welcome back to Zero YouTube channel. This is Shivani Keswani. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SBI जूनियर एसोसिएट की First Month Salary. आप लोगों में से बहुत सारे लोग SBI को टारगेट कर रहे होंगे, SBI एस्पिरेंट्स होंगे या फिर बैंक एग्जाम्स की प्रेपरेशन कर रहे हो, तो आप लोगों के लिए डेफिनेटली सैलरी एक मोटिवेटिंग फैक्टर होता है। तो उसी पे मैं वीडियो बना रही हूँ जिससे कि आपको पता चले, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के दिमाग में होता है कि यार कितनी होगी हमारी इन हैंड सैलरी जब हम काम करेंगे, फर्स्ट मंथ की सैलरी कितनी आती है। तो ये मेरे दिमाग में भी कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आते थे जब मैं तैयारी करती थी। तो मैंने सोचा कि इस क्वेश्चन पे ज़रूर एक Salary Slip पे एक वीडियो बनाना चाहिए जिससे कि आपका वो डाउट क्लियर हो जाए। तो आओ फिर इस Salary Slip को हम लोग डिस्कस करते हैं, क्या क्या अलाउंसेस मिलते हैं वो सब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में। ओके, यहाँ पे आप मेरा नेम देख सकते हो, मिस Shivani Keswani. यहाँ पे मेरी पोजीशन या डेजिग्नेशन जूनियर एसोसिएट है। और यहाँ पे अब हम बात करते हैं मेरी डेट ऑफ ज्वाइनिंग की। तो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को मैंने ज्वाइन किया है और ये मार्च की Salary Slip है। तो इसमें वो जो मैंने दस दिन फरवरी में काम किया है वो भी जुड़ के आता है, तो उसको हम लोग हटा के भी बात करेंगे कि कितनी एक महीने की सैलरी निकलती है। अब यहाँ पे आप डियरनेस अलाउंस डीए करके देख पा रहे हो thirty two point nine seven percent. ये जो होता है आपका महंगाई भत्ता होता है, इसे हिंदी में बोलते हैं कि आपकी जो भी महंगाई बढ़ती रहती है तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है। और हाल ही में इसको बत्तीस परसेंट किया गया है, पहले सत्ताईस परसेंट समथिंग था। तो आओ अब देखते हैं कि इसमें क्या क्या होता है। देखो, बेसिक पे आपका नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड होता है। डियरनेस अलाउंस जो होता है वो बेसिक पे पे ही कैलकुलेट होता है। जितने भी अलाउंसेज होते हैं वो सब आपके बेसिक पे पे कैलकुलेट होते हैं। तो यहाँ पे डियरनेस अलाउंस आपको seven thousand nine hundred ninety nine मतलब अप्रॉक्स एट थाउजेंड दिख रहा है, वो आपका बत्तीस परसेंट है नाइनटीन नाइन हंड्रेड का। तो आप जाके कैलकुलेट भी कर सकते हो। हाउस रेंट अलाउंस जो है वो टू थाउजेंड लगभग है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको सिक्स हंड्रेड मिलता है। अरियर्स ऑफ अर्निंग ये वही है जो मैंने आपको बताया कि फेब्रवरी में जो दस दिन मैंने काम किया है उसका ये ऐड होके आ रहा है नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टीन। तो इसको हम हटा के बात करेंगे कि कितना ग्रॉस पे बनता है। स्पेशल अलाउंस हर क्लरिकल स्टाफ को मिलता है तीन हज़ार दो सौ तिरसठ दिख रहा है इसमें, और स्पेशल पे न्यू पाँच सौ रुपये। तो इतना पूरा आपका ग्रॉस कितना बन जाता है, चौवालीस हज़ार, forty four thousand one sixty nine. और इसमें से अगर हम अपना अरियर्स वाला पार्ट हटा दें तो लगभग thirty four thirty five thousand चला जाता है। तो इतना आप मान के चलो कि आपका ग्रॉस पे पैंतीस हज़ार लगभग बन जाता है। और इसके अलावा और भी कई सारे अलाउंसेज होते हैं, पेट्रोल अलाउंस, न्यूज़पेपर अलाउंस और भी बहुत सारे अलाउंसेज होते हैं जिस पे मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगी। फिलहाल मैं आपको एक बेसिक नॉलेज दे रही हूँ कि ये सारी चीज़ें आपकी Salary Slip में होती है। अब डिडक्शंस की बात करें तो आपका एक पेंशन फंड कटता है सत्ताईस सौ रुपये, और इतना ही या इससे थोड़ा सा ज़्यादा बैंक कंट्रीब्यूट करती है, वो सब आपका कंट्रीब्यूट होता रहता है और फिर आपको रिटायरमेंट के बाद मिलता है इकट्ठा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा अमाउंट बन जाता है धीरे धीरे करके। तो ये हटा के जब हमारा नेट टेक होम सैलरी बनती है वो है forty one thousand four fifty seven और मुझे लगता है कि ये अच्छा खासा अमाउंट है और इसमें से अगर हम अरियर्स वाला पार्ट हटा दें तो लगभग इकतीस हज़ार या बत्तीस हज़ार हमारा सैलरी बन जाता है। ठीक है, तो ये थी आपकी पूरी Salary Slip. ठीक है, मैंने आपके साथ डिस्कस कर दी है। आई होप आपको मोटिवेटिंग लगा होगा। आप लोग बढ़िया तरीके से प्रेपरेशन करो। आपको जब आप प्रेपरेशन करके उस फेज़ में पहुंचोगे तो आपकी जो भी फिनेंशियल नीड्स होंगी वो सब आपका एम्प्लॉयर ध्यान रख लेगा। आपको फिर सिर्फ काम पे ध्यान देना है। तो अभी पढ़ाई पे ध्यान दो, अच्छे से पढ़ाई करो, ऑल द वेरी बेस्ट। और आई होप, आई विश कि आप सब लोग अपने सपने को जल्दी से जल्दी पूरा करो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो। कोई भी डाउट आए या दिक्कत आए तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़ सकते हो, वहाँ पे पूछ सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलना, वहाँ पे मैं लेटेस्ट अपडेट्स वगैरह और जो भी नोटिफिकेशंस आते हैं उसके पीडीएफ्स वगैरह आपको प्रोवाइड करती रहती हूँ। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू एवरीवन, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो। Bye bye.